नमस्कार, आपका स्वागत है। भगवान अग्निदेव ने महर्षि वशिष्ठ को यह अग्नि पुराण सुनाया है। इसमें तीन सौ तिरासी अध्याय है। इसमें परा परा विद्याओं का वर्णन, सृष्टि वर्णन, स्नान संध्या, पूजा होम विधि, देवालय निर्माण, विविध देवी देवताओं के प्रतिमाओं के लक्षण, स्वप्न विद्या, स्त्री पुरुष के शारीरिक लक्षण, विभिन्न पशुओं द्वारा मिलने वाले संकेत इत्यादि के विषय में महत्वपूर्ण ज्ञान दिया गया है। आज हम बात करने जा रहे हैं अग्नि पुराण में वर्णन किए गए ऐसे प्राणियों के बारे में जो हमें सपनों के द्वारा विविध प्रकार के रहस्यमय संकेत देते हैं। इनमें से कुछ स्वप्न बुरे फल प्रदान करते हैं तो कुछ स्वप्न शुभ फलदायी होते हैं। अग्नि पुराण के अनुसार बुरे स्वप्न आने पर व्यक्ति को पुनः सो जाना चाहिए और शुभ स्वप्न दिखाई देने पर फिर से सोना नहीं चाहिए, तब इन सपनों का फल मनुष्य को प्राप्त होता है। अग्नि पुराण के अनुसार रात्रि के पहले प्रहर में देखे गए स्वप्न एक वर्ष तक फल देते हैं, दूसरे प्रहर में देखे गए स्वप्न छह माह में फल प्रदान करते हैं, तीसरे प्रहर में देखे गए स्वप्न तीन महीने में और चौथे प्रहर में देखे गए स्वप्न पंद्रह दिनों में फल प्रदान करते हैं। इसी के साथ ही अग्नि पुराण में पांच ऐसे प्राणियों के सपनों का वर्णन किया गया है। यदि किसी मनुष्य को स्वप्न में ये प्राणी दिखाई देते हैं तो ऐसे स्वप्न के विषय में कभी दूसरों को बताना नहीं चाहिए, नहीं तो इनसे मिलने वाले सभी फल नष्ट हो जाएंगे। कुछ प्राणियों का सपने में दिखाई देना बहुत ही शुभ होता है, यह आर्थिक समृद्धि का संकेत देते हैं। लेकिन कई बार हम जाने अनजाने में जागने के तुरंत बाद इन सपनों के बारे में अपने मित्र एवं परिवारजनों को बता देते हैं तो स्वप्न का फल भी नष्ट हो जाता है। इसलिए आप भी यदि इन प्राणियों को सपने में देखते हैं तो इनके बारे में कभी भी दूसरों को ना बताएं। तो चलिए जान लेते हैं सपनों में विविध प्राणियों को देखने के क्या संकेत मिलते हैं। पहला है सपने में फूलों की माला। यदि आप सपने में स्वयं को फूलों की माला पहने हुए देखते हैं तो यह एक अद्भुत फल देने वाला स्वप्न माना गया है। यह शत्रु पर विजय का प्रतीक है। इसलिए शुभ स्वप्न को देखने के बाद आपको पुनः सोना नहीं चाहिए और इस स्वप्न के बारे में कभी दूसरों को नहीं बताना चाहिए, नहीं तो इसका फल भी नष्ट हो जाएगा। दूसरा है स्वप्न में गजराज को देखना। हाथी को बहुत ही शुभ माना गया है। यदि स्वप्न में आप हाथी के दर्शन करते हैं अथवा हाथी की सवारी करते हैं तो यह राजयोग दिलाने वाला स्वप्न है। इस स्वप्न को देखने वाला व्यक्ति अथवा संपत्ति अर्जित करता है और संसार में कीर्ति पाता है। स्वप्न में हाथी दिखाई देने के बाद इस बारे में भूल से भी दूसरों को नहीं बताना चाहिए, नहीं तो स्वप्न का फल नष्ट हो जाएगा। तीसरा है सपने में सांप को देखना।
अग्नि पुराण में सर्पों को धन संपत्ति का सूचक माना गया है। जिस स्थान पर अनेक नाग निवास करते हैं, वहां पर खजाना होता है, ऐसा कहा गया है। यदि सपने में अनेकों सर्प दिखाई देते हैं अथवा आप स्वयं को अनेकों सर्पों द्वारा घिरा हुआ पाते हैं, वे सर्प आपको डसने का प्रयास करते हैं, तो इसे शुभ संकेत ही समझना चाहिए। आपको भविष्य में बहुत अधिक धन की प्राप्ति होगी। किंतु यदि आप इस स्वप्न के विषय में दूसरों को बता देते हैं तो स्वप्न का फल भी नष्ट हो जाएगा। चौथा है सपने में गाय को देखना। यदि स्वप्न में गाय के दर्शन होते हैं तो यह एक शुभ स्वप्न है। गाय सुख समृद्धि का संकेत देती है। यदि सपने में सफेद रंग की गाय अपने खुरों से धूल उड़ाती हुई दिखाई दे तो आपकी दरिद्रता का एवं दुखों का विनाश होगा। आपको अपार धन संपत्ति की प्राप्ति होगी, किंतु आप इस स्वप्न को गुप्त ही रखें। सपने में केवल गाय के दर्शन होने मात्र से ही मनुष्य धनवान बन जाता है, इसलिए यदि ऐसा स्वप्न आए तो इसे गुप्त ही रखे। पांचवा है सपनों में घोड़ों का दिखाई देना। यदि किसी सुंदर पर्वत पर दौड़ते हुए घोड़े दिखाई दे या आप स्वयं को घोड़ सवारी करते हुए देखते हैं तो यह भाग्य बदलने वाला संकेत है। प्राचीन समय से ही घोड़ों को मान एवं प्रतिष्ठा के रूप में देखा गया है, इसलिए यदि स्वप्न में अनेकों घोड़े दिखाई दे तो यह ऐश्वर्यशाली बनने का संकेत है। इसलिए यदि आप सपने में घोड़ों को देखते हैं तो इस विषय में कभी दूसरों को ना बताएं। छठी बात, सपने में मछली दिखाई देना। अगर आपने सपने में किसी भी प्रकार की मछली को तैरते देखा है या फिर आप स्वयं को मछलियों से घिरा हुआ पाते हैं तो यह काफी शुभ है, क्योंकि सपने में मछली देखने का अर्थ होता है कि अचानक बड़ा धन लाभ होने वाला है। इस सपने का फल आपको आने वाले एक महीने के अंदर मिल जाएगा, इसलिए आप इस स्वप्न का जिक्र कभी किसी व्यक्ति से ना करें। तो ये थे वो पांच प्राणी जिनका सपने में दिखाई देना शुभ संकेत होता है। अगर ये जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट में जय मां लक्ष्मी अवश्य लिखें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।